नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों यहाँ पर कर्मचारी चयन मंडल के द्वारा एक और नई वैकेंसीज निकाली गई है। आप अपनी स्क्रीन पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि जो दोस्तों यहाँ पर है हमारा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि ग्रुप चार, असिस्टेंट ग्रेड तीन, StenoTypist, Stenographer और अदर कंबाइंड पोस्ट पे दोस्तों यहाँ पर Rulebook जारी कर दी गई है। तो हम दोस्तों इसे डाउनलोड कर लेते हैं और आपको इसकी पूरी जानकारी बताते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि न्यू अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो दोस्तों आपके फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे आप देख सकते हैं हमारे सामने group4 की यहाँ पर आपका Rulebook जारी हो गया है। तो आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल, यहाँ पर दोस्तों समूह चार के अंतर्गत सहायक ग्रेड तीन आपका StenoTypist, शीघ्र लेखन व अन्य पदों पर सीधी भर्ती होने जा रही है। आप देख सकते हैं आपके जो आवेदन पत्र भरे जाएँगे दोस्तों यहाँ पर छह तीन दो हजार तेईस से बीस तीन दो हजार तेईस तक आपके ये फॉर्म भरे जाएँगे। वहीं पर संशोधन की तिथि जो आपकी रहेगी पच्चीस तीन दो हजार तेईस तक रहने वाली है। दोस्तों यहाँ पर जो आपकी शुल्क रहने वाला है, परीक्षा शुल्क, वो सेम रहने वाला है। जनरल के लिए पाँच सौ, S T S C, O B C अन्य कैटेगरी के लिए ढाई सौ रुपये रहेगा। बात कर लें कितने पद हैं इसमें, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो आपकी सीधी भर्ती है उसमें आपके 1840 और सीधी भर्ती जो बैकलॉग में है 530, संविदा के पद है यहाँ पे 243 और संविदा की जो बैकलॉग भर्ती है वो 103। कुल टोटल दोस्तों यहाँ पर 2716 पदों पर ये भर्ती होनी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको मैं विभागवार या पदनामवार बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं निज सहायक शीघ्र लेखन और Stenographer हिंदी अंग्रेजी, यहाँ पर सीधी भर्ती 125 है और सीधी भर्ती की बैकलॉग 28 यानी कि एक सौ तिरपन पद आपके यहाँ पर शीघ्र लेखन Stenographer के रखे गए हैं। वहीं पर दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सहायक वर्ग ग्रेड तीन, कार्यालय सहायक, data entry operator, IT computer operator, लिपिक, कोडिंग और रिकॉर्ड क्लर्क व अन्य समकक्ष पदों पर दोस्तों यहाँ पर सीधी भर्ती एक हजार तिरासी पद निकाले गए हैं। वहीं पर आपके StenoTypist के दोस्तों 246 पद हैं और यहाँ पर आउटरीच कार्यकर्ता के दोस्तों यहाँ पर 75 पद हैं, जो कि आपके 55 पद यहाँ पर संविदा कर्मचारियों के और 20 पद संविदा बैकलॉग के रखे हैं। वहीं पर उद्यान पर्यवेक्षक, उप स्वच्छता पर्यवेक्षक, एनिमल्स फीडर, कंपाउंडर, ये दोस्तों कंपाइन है। आप देख सकते हैं ये जो है कंपाइन के अंतर्गत आपकी जो ये दोस्तों कंबाइन एग्जाम होना है उसके अंतर्गत म्यूजिशियम, लेखापाल, सहायक राजस्व निरीक्षक, ये अन्य पद ऐड किए गए हैं। अब आपकी ये देख सकते हैं विभागवार दोस्तों किस विभाग में आपकी स्टेनो की पोस्ट निकली गई है। यहाँ पर दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगी इसलिए आप देखते चलिएगा, मैं कुछ कुछ चीजें आपको बता दूँगा। मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन के अंतर्गत आपका सहायक ग्रेड तीन StenoTypist और शीघ्र लेखन वर्ग तीन, यहाँ पर कुछ इस तरह से ये आपकी लिखी गई है। मध्य प्रदेश शासन संसदीय कार्य विभाग मंत्रालय में ये पोस्ट है। लेखा मध्य प्रदेश में कुछ इस तरह से ये आपकी दोस्तों सहायक ग्रेड Stenographer और StenoTypist और यहाँ पर सहायक फोटो अधिकारी और अन्य पदों पर दोस्तों ये Rulebook आपकी जारी कर दी गई है। बहुत सारे विभाग हैं दोस्तों, चौंतीस विभाग से ज़्यादा हैं ये जिसमें आपकी वैकेंसीज निकाली गई है। लास्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं नगर पालिका कटनी में भी आपकी दोस्तों यहाँ पे सहायक ग्रेड तीन की वैकेंसी है। Leading fireman, leading fireman, fireman और उप स्वच्छता पर्यवेक्षक, कुछ इस तरह से दोस्तों ये नगर निगम के अंतर्गत भी निकाली गई है। बात कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर हम मेन जो है आपका, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है आपकी भर्ती है, आपका सहायक ग्रेड तीन की है, कुल सैंतीस पद हैं। इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन रहेगा कुछ इस तरह से रहेगा, मैं बता देता हूँ। सहायक ग्रेड तीन में आपको बारहवीं पास होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्था से एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए और मध्य प्रदेश शासन प्रौद्योगिकी के अंतर्गत आपके पास कंप्यूटर टाइपिंग का दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेट मांगा गया है। वहीं पर दोस्तों उसके साथ साथ यहाँ पर आपको सीपीसीटी जो टाइपिंग है, हिंदी टाइपिंग उत्तीर्ण होना आवश्यक है। उसके साथ साथ दोस्तों आप इनकी नियम पुस्तिका अध्याय एक और नियम नौ में इसका उल्लेखित किया गया है। StenoTypist में दोस्तों आप देख सकते हैं बारहवीं पास होना चाहिए, एक साल का यहाँ पर कंप्यूटर डिप्लोमा हो, सीपीसीटी हिंदी टाइपिंग पास और अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से आपका दोस्तों यहाँ पर दोस्तों शीघ्र लेखन जो आपका आईटीआई से आपका डिप्लोमा होगा अस्सी वर्ड वाला, वो आपको यहाँ पर मांगा गया है। शीघ्र लेखन वर्ग तीन में दोस्तों आप देख सकते हैं मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ट्वेल्थ पास होना चाहिए, एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा, सीपीसीटी और सौ शब्द प्रति मिनट के लिए यहाँ पर दोस्तों आपका डिप्लोमा मांगा गया है। उसके साथ साथ दोस्तों अन्य पोस्टें हैं, बैकलॉग की पोस्टें हैं, StenoTypist में बैकलॉग की पोस्टें हैं और जो दोस्तों आपका सिलेबस रहेगा वो आपका एग्जाम जो होना है सौ नंबर का होना है और यहाँ पर पूरी जानकारी मैं आपको बता दूंगा। Rulebook दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। एज जो आपकी रखी गई है अठारह से चालीस जनरल के लिए खुली प्रतियोगिता यानी कि सीधी भर्ती के लिए और पांच वर्ष की छूट दोस्तों अन्य कैटेगरी के लिए यहाँ पर दी गई है। तो दोस्तों ये जो है आपकी भर्ती group 4 की भर्ती है, जिसके अंतर्गत आपका StenoTypist, सहायक ग्रेड तीन, शीघ्र लेखन और अन्य पद हैं जो आपको मैंने अभी बताए हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका एक प्रश्न पत्र रहेगा यानी कि एक एग्जाम होगा, कुल सौ अंक का आपका एग्जाम होगा, जिसमें आपका सिलेबस आप यहाँ पर देख सकते हैं, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान एवं अभिरुचि रहने वाला है, जो कि आपका सौ नंबर का पेपर होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लें, चैनल पर पहली बार थे तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें।